नमस्कार मित्रों एक बार पुना हाजिर हूँ आप सभी लोगों के सामने एक नई सीरीज लेकर करके जिसमें हम लोग जो प्रोग्रामिंग लेंग्विज है C++ उसके बारे में डिटेल से चर्चा करेंगे आज का जो फर्स्ट हमारी लेक्चर है उसके इंदर हम लोग C++ अपने सिस्टम के उपर यह सीरीज जरूर आपको अच्छी लगेगी न तो आइए शुरुआत करते हैं C++ एक प्रोग्रामिंग लेंगे जिसके इंदर अगर आप अपने system के उपर इसको इसको इन्स्टोल करना चाहते हैं तो there are two ways, one is using online IDE, that is integrated development environment and second one is you have to install local environment, that is आपके PC के उपर, जो इसका एक अलग तरीक है और online का एक अलग तरीक है, ठीक है न, पहले हम बात करते हैं, online IDE की, देखिए IDE का मैंने पूरा नाम आपको बताया, integrated development environment, यह basically एक software application है, जो कि आपको एक facility प्रोवाइड कराता है, online, आप online सकते हैं, और online यह उसको compile कर सकते हैं, ठीक है न, इसके लिए आपको system को setup करने की local environment की जरूत नहीं है, जो दूसरा तरीका है, आज के दिनों में एक बहुत ही popular IDE है, जिसका नाम है VSC, that is Visual Studio Code, यह बिल्कुल free है, open source है, ठीक है न, जो कि Microsoft के द्वारा ही develop किया हुआ है, और का काफी सारे platform को support करता है, Windows, Linux और Mac OS, ठीक है न, इस slide में आप देख सकते हैं, मैंने इसका link दे रखा है, download का, तो मैं जब इसको upload करूँगा, तो आप description box में यह link आपको मिल जाएगा, ठीक है न, बस ultimately, मैं prefer करूँगा कि हम लोग local environment पे setup करें, ठीक है न, lab point of view से, तो हम देख क्यों चाहिए, जिसमें आप अपना program लिखेंगे, जिसको हम कहते है, source code, right, program अपना code लिखेगा, उसको edit भी कर सकता है, right, दूसरा compiler, compiler, actually, जो आपकी C++ language है, it is a compiled language, right, high level language, तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, जो machine code है, आपका, वो, आपका जो code है, वो machine code में convert हो जाए ठीक है, तो देखे, मैंने यह आपर लिखा है, these are type of programs, text editor के बारे में, अब बहुत सारी companies के अलग-लग version है, text editor है, windows का अलग है, काफी सारी चीज़ियां आप देख सकते हैं, और एक चीज़िए important है, कि इसमें जब आप file save करेंगे, तो .cpp का extension रहेगा, right, compiler का मैंने आपको बताया, कि it converts high level language into machine level language, या फिर इसको low level language आप कह सकते हैं, ठीक है, बहुत सारे compilers available है, window के लिए से min gw, काफी famous है, है न, Mac OS पर आप जाते हैं, तो X code भी available है, right, अब एक बहुत ही important चीज़िए में आपको बता दूँ, यह काफी सारे लोगों को पता नहीं है, right, if you create your program in C++, normal C++, then you have to have compile the code manually, आपको इसको link करना पड़ेगा, और फिर आपको execute भी आपको manually करना पड़ेगा, जो कि आज की rate में ठीक नहीं लगता है, तो turbo C++ एक environmental setup किया गया, यह भी एक तरगा ID है, ठीक है, इसके अंदर आपको सिरफ run command डालनी है, उपर click करना है, वो facility है, सारा काम ज हो जाएगा, ठीक है, तो turbo C++ को हम क्यों prefer करते हैं, the reason behind is, we just have to press run button, जैसा आपको बताया, that will automatically do all this task, like creating source code, file compiling and then execution, सारा यह automatic कर देगा, ठीक है, ठीक है, तो finally we can say that the turbo C++ is a very easy to download and install, वो मैं आपको बताऊंगा, आगे, and it combines all necessary tools which are required for editing, compiling and running, and executing our program, सब काम automatic हो जाएगा, एक simple program बना करके, और इसको कैसे facility provide होती है, वो next class के अंदर पन discuss करेंगे, अब हम आगे जो discuss करने जा रहे हैं, कि हम अपने system के उपर C++ जो environment है, उसको कैसे download करें, और उसको कैसे install करें, बहुत ही simple steps मैं आपको बताऊंगा, देखे, यह line मैंने ल difference देख लिया, वहाँ पर काम C++ में manual करना पड़ता है, C++ को अगर हम development की बात करें, तो बजा ने इसको develop किया 1979 में, जब कि Turbo C++ was introduced by Borland, Borland एक कंपनी का नाम है, इन्होंने इस कंपनी ने 1990 में इसको develop किया, और इस कंपनी का जो headquarter है, वो California USA में है, ठीक है, अब देखिए आप आपको क्या करना है, आपको Google पर जाना है, सबसे पहले, और आपको लिखना है, how to download Turbo C++, जैसे कि मैंने यह पर लिखा है, जैसे ही आप यह लिखेंगे, तो आपके सामने बहुत सारी फाइल्स खुलेंगी, उसमें सबसे पहला जो link है, download Turbo C++ for Windows 7, 8, 8.1, 10 and other windows, यह सबसे पहल पर क्लिक करेंगे, तो आपके सामने यह विंडो खुलेगी, मैं उसका screenshot लेकर के आए हूँ, आपकी सुईदा के लिए, तो इसमें सबसे पहले आप देखें, लिखा है, download Turbo C++, आपको इस पर क्लिक करना है, जैसे आप क्लिक करेंगे, तो आपके system के उपर, कुछी seconds के अंद पर का फोल्डर है, उसमें यह Turbo C++, इसका version है, यह download हो चुका है, यह zip file है, आप इसमें date भी देख सकते हैं, 19 October, आज morning में मैंने 9 बज़े के आसपास इसको download किया था, ठीके न, अब क्यूंकि यह zip file है, तो आपको इसको unzip करना पड़ेगा, ठीके न, देखें, मैंने zoom करके बता देता हूं, यह है Turbo C++, जैसे आप इसके फोल्डर के उपर right click करेंगे, और उस पर option आता है, extract all files, जैसे करेंगे तो आपके पास अब यह normal folder available रहेगा, यह पहले zip folder था, अब आपने इसको unzip कर दिया, right, I think यहां तक कोई दिकर नहीं है, बहुत ही simple तरीके से, अब 2-4-5 और discuss करेंगे, फिर आज की class को अपन खतम करेंगे, right, अब उस folder पर जब आप click करेंगे, तो you will find these 5-6 files, right, जिसके अंदर आप देखें, तर्बो C++ 3.2 वर्जन जो है, यह इसका main setup file है, यह भी आज morning में देखो develop की हुई है, इसको मैं एक्टर किया था, और सबसे बड़ी file भ जाएगी, उसमें लिखा है, देखो, टर्बो C++ 3.2 install shield wizard, right, यह आपको, आपका स्वागत भी कर रहा है, यहाँ पर, अब इसके अंदर आप जैसे आप next के उपर जाएंगे, तो आपको instruction देता रहेगा, फिर आपको आगे बढ़ना है, जैसे आप next पर click करेंगे, you will find this window, right, इसके अंदर देखें, सबसे पहले नीचे आप देखें, यह license agreement है, यहाँ पर by default आता है, I do not accept, जब आप accept नहीं करते हैं, तो आपको next का button नहीं आएगा, क्योंकि आपको install करना है, तो आपको इसकी terms और condition तो accept करनी पड़ेगी, इसके just उपर आप यहाँ पर click करेंगे, जै आपको access मिल जाएगा, next के उपर, I accept the terms in the license agreement, तो आपके पास पहले highlighted नहीं था, next वाला, अब highlighter हो गया, जैसे इसके उपर आप click करेंगे, तो आपके पास यह window आजाएगी, जिसमें आपको यह बताएगा, destination folder आपका C में जाएगा, यह turbo C3 की नाम से, तो आप इसको install करेंग तो इस तरह से यह थोड़ी देर में आपके फाइल जो है, install हो जाएगी, और सारी फाइल यह copy हो जाएगी, जैसे आप आगे बढ़ेंगे, यहाँ पर, यह जैसी यह complete होगा, तो आपके पास next बटन आएगा, फिर से, पर आप next करेंगे, तो आप फाइनली यह आपको कह दे जाएगी, वैसे तो by default, c drive के अंदर यह आपकी रहेगी, आप वहाँ से भी चला सकते हैं, मैं आगे बताऊंगा, अब यहाँ से भी start कर सकते हैं, ठीके न, अब आप देखें, by default, दो तिन तरीके हैं, यहाँ तो वहाँ से start कर दें, यहाँ आपके जो desktop है, वहाँ पर इसका फोल्डर भी, automatic icon इसका develop हो जाएगा, यह zoom करके मैंने लाया हूँ, देखो यह MS-DOS, टर्बो C++ icon भी आ चुका है, ठीके न, इस सारी चीज़ें जो मैंने खुदने करी है, किस-किस तरह से में आगे बढ़ा, और कहां-कहां चीज़ें develop होई, उस सारी वही screenshot में आपके सामने जिसके अंदर ही file by default खुद नहीं बताया था कि यह रहेगा, तो आप देख सकते हैं, यह turbo C3 file जो है, वो आज morning में जब मैंने इसको install किया था, तो उस समय यह आपके पास आ जाएगी, ठीक है न, तो I think यहां तक का process आपको बहुत किलिएली समिन में आगे होगा, अब इसक के अंदर हम turbo C++ के अंदर कैसे काम करते हैं, कैसे file बनेगी, क्या-क्या चीज़े उसमें include होगी, उसको save करना, फिर उसको run करना और उसका output देखना, यह सारी चीज़े मैं आपको next class के अंदर बताऊंगा, तब तक मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी इसको download कर लेंग झाल